अध्याय तेईस, अलंकार। काव्य शोभा करान धर्मान अलंकारान प्रचक्षते, अर्थात काव्य की शोभा बढ़ाने वाले धर्मों को अलंकार कहते हैं। अलंकार का शाब्दिक अर्थ है आभूषण या गहना। जैसे स्त्री अपने सौंदर्य को बढ़ाने के लिए आभूषण धारण करती है, उसी प्रकार काव्य की अभिव्यक्ति को सुंदर, प्रभावी और चमत्कारी बनाने के लिए अलंकारों का प्रयोग किया जाता है। यो तो अलंकारों की संख्या बहुत अधिक है, पर यहाँ प्रमुख अलंकारों का विवरण दिया जा रहा है। एक, अनुप्रास अलंकार। अनु का अर्थ है पीछे पीछे चलना। काव्य में जहाँ किसी व्यंजन वर्ण आवृत्ति एक से अधिक बार होने से चमत्कार उत्पन्न होता है, वहाँ अनुप्रास अलंकार होता है। जैसे रघुपति राघव, राजा राम, र वर्ण की आवृत्ति, तरनी तनुजा तट तमाल, तरुवर बहु छाए, त वर्ण की आवृत्ति, विमल वाणी ने वीणा ली, वह वर्ण की आवृत्ति, मुदित महीपति मंदिर आए, म वर्ण की आवृत्ति, चारु चंद्र की चंचल किरणें, च वर्ण की आवृत्ति। दो, यमक अलंकार। कविता में जहाँ एक ही शब्द एक से अधिक बार आए और हर बार उसका अर्थ भिन्न हो, वहाँ यमक अलंकार होता है। जैसे पच्छी परछीने ऐसे, परे पर छीने बीर, तेरी बरछीने ने बरछीने हैं खलन के। यहाँ परछीने और बरछीने शब्दों का दो बार प्रयोग हुआ है और दोनों बार उनके अर्थ भिन्न भिन्न है, अतः यहाँ यमक अलंकार है। कुछ अन्य उदाहरण। तीन बेर खाती थी, वह तीन बेर खाती है, तीन बेर, तीन बार, तीन बेर, तीन फल, कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिकाय, वा खाए बौराए जग, या पाए बौराए, कनक सोना, कनक धतूरा, काली, घटा का घमंड, घटा घटा, बादलों की घटा घटा कम हुआ। तीन श्लेष अलंकार। श्लेष शब्द का अर्थ है चिपकना। जहाँ एक शब्द के साथ एक से अधिक अर्थ चिपके हों, वहाँ श्लेष अलंकार होता है। जैसे जो रहीम गति दीप की, कुल कपूत गति सोई, बारे उजियारो करे बढ़े अंधेरो होय। यहाँ बारे और बढ़े शब्दों में श्लेष है। इनके दो दो अर्थ है, बारे बचपन में, जलने पर, बढ़े उम्र बढ़ने पर और बुझाने पर। मंगन को खत पट देत बार बार, पट वस्त्र किवाड़, मेरी भव बाधा हरो, राधा नागरी सोई, जा तन की झाई परे, श्याम हरित दुती होई। हरित हर्षित होना, हर लेना, हरे रंग की, सुवर्ण को ढूंढत फिरत कवि, व्यभिचारी चोर, सुवर्ण सुंदर वर्ण, सुवर्ण गोरी स्त्री स्वर्ण धन। चार उपमा अलंकार। जब किसी प्रसिद्ध वस्तु की समानता के आधार पर किसी अन्य वस्तु या व्यक्ति के रूप, गुण, धर्म का वर्णन किया जाता है तो वहाँ उपमा अलंकार होता है। उपमा के चार अंग होते हैं। उपमेय वह वस्तु या व्यक्ति जिसका वर्णन किया जाता है। उपमान जिस प्रसिद्ध वस्तु या व्यक्ति के साथ उपमेय की समानता बताई जाती है उसे उपमान कहते हैं। साधारण धर्म उपमेय और उपमान के बीच पाए जाने वाले समान रूप गुण को साधारण धर्म कहते हैं। वाचक शब्द जिन शब्दों की सहायता से उपमेय और उपमान में समानता प्रकट की जाती है, वे वाचक शब्द कहलाते हैं। ये शब्द हैं सा, सी, सरिस, सम, समान आदि। अब एक उदाहरण में इन चारों अंगों की स्थिति देखिए और समझिए। पीपर पात सरिस मन डोला, उपमानवाचक शब्द में साधारण धर्म। अन्य उदाहरण, यह देखिए अरविंद से शिशुवृंद कैसे सो रहे, जिसके चरणों में पड़ा ताल, दर्पण सा फैला है विशाल, तब तो बहता समय शिला सा जम जाएगा। पांच रूपक अलंकार, जहां रूप और गुण की अत्यधिक समानता के कारण उपमेय में उपमान का अभेद आरोप किया जाए, वहां रूपक अलंकार होता है। जैसे चरणकमल बंदौ हरिराई, मैया मैं तो चंद्र खिलौना लहा, आए महंत बसंत, शशि मुख पर घूंघट डाले। छह मानवीकरण अलंकार, जहां जड़ प्रकृति पर मानवीय भावनाओं तथा क्रियाओं का आरोप किया जाए, वहां मानवीकरण अलंकार होता है। जैसे लो यह लतिका भी भर लाई, मधु मुकुल नवल रस गागरी, मेघ आए बड़े बन ठन के, तट पर एक गुलाब सोचता है। दिवसावसान का समय, मेघमय आसमान से उतर रही है संध्या सुंदरी परी सी धीरे।